Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब हम अपना Accounts का पेपर देते हैं तो हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि हमारे मार्क्स ना कटे और दूसरा हमारा टाइम पर हमारा Accounts का पेपर कंप्लीट हो जाए। कल जैसे class 11th का Accounts का पेपर है, 25 अप्रैल है, कल Accounts का 11th का पेपर है cbse का। सो गाइज मेरे से पूछा था कि मैम किस तरीके से तो करें, तो मैंने कहा चलो इस पर वीडियो बनाती हूँ ताकि आप सबको ये इन्फॉर्मेशन मिले और आपका Accounts का पेपर बहुत अच्छी तरीके से हो। सो ऑल द बेस्ट सभी को 11th क्लास के स्टूडेंट्स। एंड अब मैं आपसे बात करती हूँ गाइज, वैसे तो 11th और 12th दोनों के लिए ये चीज़ एप्लीकेबल है कि आपको पेपर देते वक्त किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अक्सर आपका पेपर क्यों छूट जाता है, आता हुआ भी एग्जाम क्यों छूट जाता है। तो सबसे पहली चीज़ Accounts के पेपर में ये होती है कि हम लोग टाइमिंग का ध्यान नहीं रख के चलते, तो मेन टाइमिंग का आपको ध्यान रखना है। यानी कि एक क्वेश्चन में कई बार स्टूडेंट्स 25 से 30 मिनट लगा देते हैं, तो किसी क्वेश्चन में 35 से 40 मिनट। अब आप बोलोगे हमें कैसे पता चलेगा कि हमें कितना टाइम लगाना है। सो गाइज आपको वो क्लियरली मेंशन करते हैं, आपको कैसे पता चलेगा। अगर आपका कोई मार्क्स 3 मार्क्स का क्वेश्चन है तो उसका डबल टाइम आपको दिया जाता है, तो 3 मल्टीप्लाई बाय 2 यानी कि 6 मिनट के अंदर आपको इसे करना होता है। अगर कोई क्वेश्चन 6 मार्क्स का आया है तो उसका डबल टाइम यानी कि 12 मिनट आपको उस क्वेश्चन में करने में लगाने होते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि 6 मार्क्स का क्वेश्चन हम लोग 18 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट, 30 मिनट में करते हैं। तो जब हम ऐसी गलती करते हैं तो हमारा पेपर छूटना बड़ा ही कॉमन माना जाता है कि ठीक है हमने टाइमिंग ही नहीं मैनेज करी तो इसलिए पेपर छूट जाता है। तो आपको स्टार्टिंग से ही इस चीज़ पर फोकस करना है कि अगर आपका 1 मार्क्स का क्वेश्चन है तो उसमें 5 5 10 10 मिनट नहीं लगाने, 2 मार्क्स के क्वेश्चन में 10 मिनट नहीं लगाने। आपको जितना टाइम अकॉर्डिंग टू पेपर दिया जाता है उतना ही करना है, यानी कि मार्क्स को ध्यान में रख के मार्क्स का जस्ट डबल टाइम आपको दिया जाता है। पहली चीज़ तो ये ध्यान रखनी है। सेकेंड गाइस होता है नंबर प्रेजेंटेशन। नंबर प्रेजेंटेशन कई स्टूडेंट्स का बड़ा ही क्या कहूँ लाजवाब होता है कि उन्हें खुद जब पढ़ाया जाता है तो उन्हें भी नहीं समझ आता कि हमने कैसे नंबर प्रेजेंट करे थे। यानी कि, कि कोई 1 ऐसे लिखता है तो कोई 7 ऐसे लिखता है, ताकि पता ही ना चले क्या लिखा है। आप क्लियरली नंबर प्रेजेंट करो। जैसे कि कई स्टूडेंट 0 ऐसे प्रेजेंट करते हैं कि वो छोटे-छोटे होते चले जाते हैं। सो गाइस नंबर प्रेजेंट करने का अपना एक क्लियर फॉर्म आपको बनानी चाहिए कि लाइक अगर आप 1 लिख रहे हो, 2 लिख रहे हो, 3, 4, तो वो क्लियरली पता आपको चल सके, भले ही आप जल्दबाजी में पेपर देते हो, आप जल्दी जल्दी लिखते हो, लेकिन आपको नंबर सही तरीके से प्रेजेंट करने चाहिए। दूसरा, कोशिश करो कि आप कॉमा को यूज़ कर सको। लाइक जैसे 15,700 है तो कॉमा आप लगा सको। अगर 1,15,000 होता तो 1 लाख के बाद मुझे कॉमा लगाना है, तो उस चीज़ पर अगर आप करोगे काम तो आपकी प्रेजेंटेशन नंबर्स की बहुत अच्छी होगी।
Third guys, ledger and journal का फॉर्मेट। जनरली जर्नल की हम लोग जब ट्यूशन में या घर पे प्रैक्टिस करते हैं तो जर्नल का फॉर्मेट नहीं बनाते और अक्सर ऐसी गलती हम एग्जाम में भी कर देते हैं। तो आपको लेजर बना रहे हो या फॉर्मेट जर्नल का बना रहे हो, आपको उस पर पूरी तरीके से अच्छी तरीके से ध्यान दे के बनाना है। ऐसा जल्दबाजी में टेढ़ी मेढ़ी लाइनें नहीं खींचनी होती, प्रॉपर स्केल के साथ जल्दी खींचो लेकिन स्केल के साथ खींचो। लेजर में अक्सर स्टूडेंट्स डेबिट क्रेडिट लिखना या लेजर का नाम लिखना भूल जाते हैं या किसी अकाउंट का नाम लिखना भूल जाते हैं, तो उसके भी टीचर मार्क्स कट कर लेते हैं, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। चौथी चीज़ गाइज, नरेशन। जर्नल में हम लोग जनरल एंट्री जब पास करते हैं तो हम उसकी नरेशन जब घर पे प्रैक्टिस करते हैं तो नहीं लिख रहे होते, और एग्जाम में भी कई बार ये मिस्टेक हो जाती है हमसे कि जल्दबाजी की वजह से हम लोग नरेशन नहीं लिख के आते और हमारे हाफ मार्क्स पर नरेशन, एक नरेशन का आधा मार्क्स कट जाता है। तो आपको नरेशन लिखनी है, इस चीज़ का आपको पेपर देते वक्त ध्यान रखना है। देन आता है गाइज आपका स्पेस, यानी कि कई स्टूडेंट्स बहुत हौच पौच के साथ अपना पेपर करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री, फोर में गैप नहीं होता, आपके पास शीट होती है गाइज, प्रॉपर स्पेस मेंटेन करो, चाहे वो लेजर बनाना हो ना तो लेजर में भी आपका प्रॉपर स्पेस होना चाहिए कि आपका अमाउंट आ सके। अगर आपको एक लाख पच्चीस हज़ार लिखना है तो लेजर का अमाउंट इतना, मतलब स्पेस इतना कम ना हो कि भाई नंबर्स जो हैं वो बाहर जा रहे हैं। तो आपको स्पेस लेजर बनाते वक्त, फॉर्मेट बनाते वक्त जर्नल का तब भी ध्यान रखना है। प्लस जब आप एक आंसर से दूसरे आंसर पर जाओगे तब भी आपको स्पेस रखना है कि कहीं, कहीं पर भी कंफ्यूजन की गुंजाइश ना हो। तो स्पेस आपके प्रेजेंटेशन को अच्छा करता है, प्रॉपर स्पेस देना, बहुत ज़्यादा भी नहीं देना, बहुत घिचपिच भी नहीं करनी अपने पेपर में। तो इस चीज़ का आपको Accounts के पेपर में स्पेसिफिकली ध्यान रखना है इन सारे चीज़ों पर। और गाइज इसके अलावा आपको अपने पेपर पर कोशिश करो कि आप सीरियल वाइज पेपर करो, ताकि उतना ही ज़्यादा आपका पेपर प्रेजेंटेबल बनता है। कई बार ऐसा होता है दो के बाद सीधा उन्नीस नंबर क्वेश्चन, फिर पच्चीस, फिर सीधा तीन, तो उससे आपका प्रेजेंटेशन ख़राब हो जाता है। अगर जनरल वे में आप अगर सिंक्रोनाइज, मतलब लाइक सिंक्रोनाइज बोले तो सीरियल वाइज में पेपर करोगे तो उससे आपका पेपर प्रेजेंटेबल बनता है। तो इस पर आप फोकस कर सकते हो और बाकी इन चीज़ों पर आपको काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है Accounts के पेपर में। और बाकी कल के पेपर के लिए ऑल दी बेस्ट गाइज। और अगर फिर भी कोई हेल्प की आपको नीड है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, आईडी है Tabita Massey. Thank you.